जिला बिलासपूर की ग्राम पंचायत बैहल के गांफ फेतली में श्रीमत भागवत कथा का शुभारंब हो गया है जिसको लेकर आज गुर्द्वारा साहिब से लेकर गांफ फेतली तक कलश यात्रा शुभा यात्रा के रूप में निकाली गई बताते चले कि यहां गांफ फेतली में श्रीमत भागवत कथा हर साल की तरह इस साल भी बड़ी धूमधाम से करवाई जा रही है ये श्रीमत भागवत कथा गांफ फेतली के समस्थ परिवारों स्थानिय लोगों के सहयोग से करवाई जाती है इस दोरान श्रीमत भागवत कथ कथा को सुनने के लिए दूर्दराज क्षेत्रों से भक्त जन पहुंचते हैं और कथा का आनंद उठाते हैं पंडित राकेश कुमार आचारे अपने मुखारविंद से कथा वाचन करेंगे और सत्संग रूपी वर्षा से उपस्थित भक्तों को निहाल करेंगे श्रीमत सिर्पर्ण से ऊच्तों करेंगे और स्थार हैं या calming सुने जदे़े हैं और सुनीत लोगिंद से रहावं। ऐसावन। आज से हमारे गौण बहल के फितली वास में शिरीमत बागवत का थाजी का शुप आरम हो चुका है इस बागवत का थाज में बहल गौण के पूरे फितली वास के लोग के द्वारा साल के दूसरी बार ये आयोजन किया जा रहा है और तमाम गौण बहल गौण कोड़ावला सभी वक्त जनों से नवेदेने कि इस कथा में पहुंच कर पुन्या का भागगी दार बने और अपने जीवन को सफल करें इस कथा का जो कथा व्यास पंड तरकेश कुमार जी दौलवालवाले जो इस साल दूसरी बार गौण बहल के बास फेतली में कथा शुरूर करने आज से जा रहे है तो सवीशे प्राथना कि इस कथा में पहुंच कर अपने आपको सुन्या का बागी दर बनाए एक बात और इस कथा का समय दोपहर एक बज़े से लेकर चार बज़े तक और उसके बाद बंडारा हर रोज